11वां अध्याय। अर्जुन उवाच मदनुग्रहाय परमं गुप्तमध्यात्मसंज्ञतं यत्त्वयोक्तं वचस्तेन मोहोऽयं विगतो मम। अर्जुन बोले, केवल मुझ पर कृपा करने के लिए आपने जो परम गोपनीय अध्यात्म विषयक वचन कहे, उससे मेरा यह मोह नष्ट हो गया है। भावाव्याहो हि भूतानां श्रुतो विस्तरशो मया त्वत्तं कमलपत्राक्षं महात्म्य मही चाव्ययम्। क्योंकि हे कमलनयन, संपूर्ण प्राणियों की उत्पत्ति तथा विनाश मैंने विस्तार पूर्वक आपसे ही सुने हैं और आपका अविनाशी महात्म्य भी सुना है। एवमेतत्थात्वः त्वमात्मानं परमेश्वरः द्रष्टुमिच्छामि ते रूपमेशं पुरुषोत्तमं। हे पुरुषोत्तम, आप अपने आप को जैसा कहते हैं यह वास्तव में ऐसा ही है। हे परमेश्वर, आपके ईश्वर संबंधी रूप को मैं देखना चाहता हूँ। मन्यसे यदि तच्चक्यं मया दृष्टमिति प्रभो योगेश्वरं ततो मे त्वं दर्शयात्मानमव्ययम्। हे प्रभु, मेरे द्वारा आपका वह ऐश्वर्य रूप देखा जा सकता है, ऐसा अगर आप मानते हैं तो हे योगेश्वर, आप अपने उस अविनाशी स्वरूप को मुझे दिखा दीजिए। श्री भगवानुवाच वश्यं मे पार्थ रूपाणि शतशोऽस्थं सहस्रशा नानाविधानि दिव्यानि नानावर्णाकृतीनि च। श्री भगवान बोले, हे पृथानंदन, अब मेरे अनेक तरह के और अनेक वर्णों, रंगों तथा आकृतियों वाले सैकड़ों हजारों अलौकिक रूपों को तू देख। वश्यादित्यावन्म सुरुद्रान् शृणु मरुतस्तथा बहून्यदष्टपूर्वाणि वश्याचार्याणि भारता। हे भरतवंशोद्भव अर्जुन, भारत 12 आदित्यों को, 8 वासुकों को, 11 रुद्रों को और 2 अश्विनी कुमारों को तथा 49 मरुदगणों को देख, जिनको तू पहले कभी देखा नहीं, ऐसे बहुत से आश्चर्यजनक रूपों को भी तू देख। यह कस्थम जगत्कृत्स्नं पश्यागम सचराचरम मम देह गुडाकेशं यचान्य द्रष्टुमिच्छसि। हे नींद को जीतने वाले अर्जुन, मेरे शरीर के एक देश में चराचर सहित संपूर्ण जगत को अभी देख ले। इसके सिवाय तू और भी कुछ देखना चाहता है वह भी देख ले। न तु मा शक्यसे द्रष्टुमनेन चक्षुषा दिव्यः ददामि ते चक्षुः पश्य मे योगमेश्वरम्। परंतु तू इस अपनी आंखों चर्म चक्षु से मुझे देख ही नहीं सकता, इसलिए मैं तुझे दिव्य चक्षु देता हूँ जिससे तू मेरी ईश्वरीय सामर्थ्य को देख।
संजय उवाच एवमुक्त्वा ततो राजन्न महायोगेश्वरो हरि दर्शयामास पार्थाय परमं रूपमेश्वरम। संजय बोले, हे राजन, ऐसा कहकर फिर महायोगेश्वर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को परम ऐश्वर्य विराट रूप दिखाया। अनेक वस्त्र नयन में मनेकाद्रुत दर्शनम अनेक दिव्याभरणं दिव्यानेकोघतायुधं दिव्यमाल्याम्बरधरं दिव्यगंधानुलेपनं सर्वश्रेयामहे देवमनन्तं विश्रतो मुखम। जिनके अनेक मुख और नेत्र हैं, अनेक तरह के अद्भुत दर्शन हैं, अनेक अलौकिक आभूषण हैं, हाथों में उठाए हुए अनेक दिव्य आयुध हैं तथा जिनके गले में दिव्य मालाएं हैं, जो अलौकिक वस्त्र पहने हुए हैं, जिनके ललाट तथा शरीर पर दिव्य चंदन कुमकुम आदि लगा हुआ है, ऐसे संपूर्ण आश्चर्य में अनंत रूपों वाले तथा सब तरफ मुखों वाले देव अपने दिव्य स्वरूप को भगवान ने दिखाया। दिवि सूर्यसहस्रस्य भवेयुग पदुत्थिता यदि महासदृशी सा स्याद्भासस्तस्य महात्मना। अगर आकाश में एक साथ हजारों सूर्यों का उदय हो जाए तो भी उन सब का प्रकाश मिलकर उस महात्मा विराट रूप परमात्मा के प्रकाश के समान शायद ही हो, अर्थात नहीं हो सकता। तत्रैकस्थं जगत्कृतस्थं प्रविभक्तमनेकधा अपश्यः देवदेवस्य शरीर पांडवस्तदा। उस समय अर्जुन ने देवों के देव भगवान के उस शरीर में एक जगह स्थित अनेक प्रकार के विभागों में विभक्त संपूर्ण जगत को देखा। ततः सः विस्मयाविष्टो हष्टरोमा धनंजय प्रणयं शिरसा देवं कृतांजलिर्भाषतः। भगवान के विश्व रूप को देखकर वह अर्जुन बहुत चकित हुए और आश्चर्य के कारण उनका शरीर रोमांचित हो गया। वह हाथ जोड़कर विश्व रूप देव को मस्तक से प्रणाम करके बोले। अर्जुन उवाच पश्यामि देवास्तवं देवदेहे सर्वांस्तथा भूतविशेषसन्धानं ब्रह्माणमीशं कमलासनस्थमधीशं सर्वानुरंगाश दिव्यान। अर्जुन बोले, हे देव, मैं आपके शरीर में संपूर्ण देवताओं को तथा प्राणियों के विशेष विशेष समुदाय को और कमलासन पर बैठे हुए ब्रह्मा जी को, शंकर जी को, संपूर्ण ऋषियों को और दिव्य सर्पों को देख रहा हूँ। अनेक बाहुधर वक्त्र नेत्रं पश्यामि त्वां सर्वतोषनस्तः रूपं नान्तं न मध्यं न पुनस्तवादिं पश्यामि विश्वेश्वरं विश्वरूपम।
हे विश्वरूप, हे विश्वेश्वर, आपको मैं अनेक हाथों, पेटों, मुखों और नेत्रों वाला तथा सब ओर से अनंत रूपों वाला देख रहा हूँ। मैं आपके न आदि को, न मध्य को और न अंत को ही देख रहा हूँ। किरीटिनं गदितं गदिनं चक्रिणं च तेजोराशिं सर्वतो दीप्तिमन्तं पश्यामि त्वां दुर्निरीक्ष्यं समन्तादीप्तानलाः प्रमेयम्। मैं आपको किरीट, मुकुट, गदा, शंख, चक्र और धारण किए हुए देख रहा हूँ। तेज की राशि सब ओर प्रकाश वाले देदीप्यमान अग्नि तथा सूर्य के समान कांति वाले नेत्रों के द्वारा कठिनता से देखे जाने योग्य और सब तरफ से अप्रमेय स्वरूप देख रहा हूँ। त्वमक्षरं परमं वेदितव्यं त्वमस्यं विश्वस्य परः विनिधानं त्वमव्ययं शाश्वतधर्मगोप्ता सनातनस्त्वं पुरुषो मतः मे। आप ही जानने योग्य परम अक्षर हैं, आप ब्रह्मा हैं, आप ही इस संपूर्ण विश्व के परम आश्रय हैं, आप ही सनातन धर्म के रक्षक और आप ही अविनाशी सनातन पुरुष हैं, ऐसा मैं मानता हूँ। अनादिमध्यांतर मनंत वीर्य मनंत बाहु शशि सूर्य नेत्रं पश्यामि त्वां दीप्तहुता सवस्त्रं स्वे तेजसा विश्वमिदं तपन्तम्। आपको मैं आदि, मध्य और अंत से रहित अनंत प्रभावशाली, अनंत भुजाओं वाले, चंद्र और सूर्य रूप नेत्रों वाले, प्रज्वलित अग्नि रूप मुखों वाले और अपने तेज से इस संसार को तपाते हुए देख रहा हूँ। धावा पृथिव्योरिन्द मंतर हि त्वाप्तं त्वेकेन्दशं सर्वा दृष्टादृतं रूपमुग्रं तमेदं लोकत्रयं प्रव्यथितं महात्मना। हे महात्मना, यह स्वर्ग और पृथ्वी के बीच का अंतकाल और संपूर्ण दिशाएं एक आपसे ही परिपूर्ण हैं। आपके इस अद्भुत और उग्र रूप को देखकर तीनों लोक व्यथित व्याकुल हो रहे हैं। अमीहि त्वां सुरसङ्घा वशन्ति केचिद्धृताः प्राञ्जलयो गुणन्ति स्वस्तीत्युक्त्वा महर्षिसिद्धसिद्धाः स्तुवन्ति त्वां स्तुतिभिः पुष्कलाभिः। वे ही देवताओं के समुदाय आप में प्रविष्ट हो रहे हैं। उनमें से कई तो भयभीत होकर हाथ जोड़े हुए आपके नामों और गुणों का कीर्तन कर रहे हैं। महर्षियों और सिद्धों के समुदाय कल्याण हो, मंगल हो, ऐसा कहकर उत्तम उत्तम स्तोत्रों के द्वारा आपकी स्तुति कर रहे हैं। रुद्रादित्या वसवो ये चासाध्या विश्वे अर्शिनो मरुतः चोष्वपाश्यं गन्धर्वयक्षासुर सिद्धसङ्घा विशन्ते त्वां विस्मिताश्चैव सर्वे। जो ग्यारह रुद्र, बारह आदित्य, आठ वसु, बारह साध्यगण, दस विश्वेदेव और दो अश्विनी कुमार तथा उनचास मरुदगण और गरम गरम भोजन करने वाले सात पितृगण तथा गंधर्व, यक्ष, असुर और सिद्धों के समुदाय हैं, वे सभी चकित होकर आपको देख रहे हैं। रूपं महते बहुवक्त्रनेत्रं महाबाहो बहुबाहुरुपादं बहुदरं बहुद्रष्टाकरालं दृष्टालोका प्रव्यथितास्तथाहम्। हे महाबाहो, आपके बहुत मुखों और नेत्रों वाले, बहुत भुजाओं, जंघाओं और चरणों वाले, बहुत उदरों वाले और बहुत विकराल दाढ़ों वाले महान रूप को देखकर सब प्राणी व्यथित हो रहे हैं तथा मैं भी व्यथित हो रहा हूँ। नभः स्पर्शं दीप्तमनेकवर्णं व्यताननं दीप्तविशालनेत्रं दृष्टा हि त्वां प्रव्यथितान्तरात्मा धृतिः न विन्दामि शमः च विष्णु। क्योंकि हे विष्णु, आपके दैदीप्यमान अनेक वर्ण हैं, आप आकाश को स्पर्श कर रहे हैं, अर्थात सब तरफ से बहुत बड़े हैं। आपका मुख फैला हुआ है, आपके नेत्र प्रदीप्त और विशाल हैं। ऐसे आपको देखकर भयभीत अंतःकरण वाला मैं धैर्य और शांति को प्राप्त नहीं हो रहा हूँ। दृष्टा करालानि चाते मुखानि दृष्टे कालानलसन्निभानि दिशो न जाने न लभे च शर्म प्रसीद देवेश जगन्निवास। आपके प्रलय काल की अग्नि के समान प्रज्वलित और दाढ़ों के कारण विकराल भयानक मुखों को देखकर मुझे ना तो दिशाओं का ज्ञान हो रहा है और ना ही शांति मिल रही है। इसलिए हे देवेश, हे जगन्निवास, आप प्रसन्न होइए। अमी च त्वां धृतराष्ट्रस्य पुत्रा सर्वे सह वावनिपाल संघे भीष्मो द्रोणं सूतपुत्रस्तं थासो सहास्मदीयैरपि योधमुख्ये वक्त्राणि ते तोर्माला विशन्ति दष्टाकरालनि भयानकानि केचिद्रिलग्रादशानान्तरेषु संदृश्यते चूर्णितेरुत्तमाघे। हमारे पक्ष के मुख्य मुख्य योद्धाओं के सहित भीष्म, द्रोण और वह कर्ण भी आप में प्रविष्ट हो रहे हैं। राजाओं के समुदाय के सहित धृतराष्ट्र के वे ही सब के सब पुत्र आपके विकराल दाढ़ों के कारण भयंकर मुखों में बड़ी तेजी से प्रविष्ट हो रहे हैं। उनमें से कई एक तो चूर्ण हुए सिरों सहित आपके दांतों के बीच में फंसे हुए दिख रहे हैं। यदा नदीनां बहवोऽम्बुवेगा समुद्रमेवाभिमुखा द्रवन्ति तथा तवामि नरलोकवीरा विशन्ति वक्त्राण्यः जैसे नदियों के बहुत से जल के प्रवाह स्वाभाविक ही समुद्र के सम्मुख दौड़ते हैं, ऐसे ही वे संसार के महान शूरवीर आपके सब तरफ दैदीप्यमान मुखों में प्रवेश कर रहे हैं। यथा प्रदीप्तं ज्वलनं पतंगा विशन्ति नाशाय समर्धवेगा तदेव नाशाय विशन्ति लोकास्तवापि वक्त्राणि समर्धवेगा। जैसे पतंगे मोहवश अपना नाश करने के लिए बड़े वेग से दौड़ते हुए प्रज्वलित अग्नि में प्रविष्ट होते हैं, ऐसे ही ये सब लोग भी मोहवश अपना नाश करने के लिए बड़े वेग से दौड़ते हुए आपके मुखों में प्रविष्ट हो रहे हैं। लेलिहासे ग्रसमानः समन्ताल्लोकान् समग्रान् वदने ज्वलर्धि तेजो विरापूर्यं जगत् समग्रं भासस्तवोग्रा प्रतपन्ति विष्णु। आप अपने प्रज्वलित मुखों द्वारा संपूर्ण लोकों का ग्रसन करते हुए उन्हें सब ओर से बार बार चाट रहे हैं और हे विष्णु, आपका उग्र प्रकाश अपने तेज से संपूर्ण जगत को परिपूर्ण करके सबको तपा रहा है। आख्याहि मे भवानुग्ररूपो नमस्तुते ते देववर प्रसीद विज्ञातुमिच्छामि भवन्तमाघं न हि प्रजानामि तव प्रवृत्तम्। मुझे ये बताइए कि उग्र रूप वाले आप कौन हैं। हे देवताओं में श्रेष्ठ, आपको नमस्कार हो। आप प्रसन्न होइए। आदि रूप आपको मैं तत्व से जानता जानना चाहता हूँ, क्योंकि मैं आपकी प्रवृत्ति को भलीभांति नहीं जानता। श्री भगवानुवाच कालोऽस्मि लोकक्षयकृत प्रवृद्धो लोकान् समाहर्तुमिह प्रवृत्तं ऋतेष्वपि त्वा न भविष्यन्ति सर्वे येषवस्ते स्थिता प्रत्यनेकेषु योधा। श्री भगवान बोले, मैं संपूर्ण लोगों का नाश करने वाला बड़ा हुआ काल हूँ और इस समय मैं इन सब लोगों का संहार करने के लिए यहाँ आया हूँ। तुम्हारे प्रतिपक्ष में जो योद्धा लोग खड़े हैं वे सब तुम्हारे युद्ध किए बिना भी नहीं रहेंगे। तस्मात्त्वमुत्तिष्ठ यशो लभस्व जित्वा शत्रून् मुडाक्षं राज्यसमर्ध्यं मेवेते निहता पूर्वमेव निमित्तमात्रं भव सव्यसाचिना। इसलिए तुम युद्ध के लिए खड़े हो जाओ और यश को प्राप्त करो तथा शत्रुओं को जीतकर धन धान्य से संपन्न राज्य को भोगो। यह सभी मेरे द्वारा पहले से ही मारे हुए हैं। हे सव्यसाचिन अर्थात दोनों हाथों से बाण चलाने वाले अर्जुन, तुम इनको मारने में निमित्त मात्र बन जाओ।
द्रोणं च भीष्मं च जयद्रथं च कर्णं तदान्यापि योधवीरान् मया हतास्तं जहि मा व्यथिता युध्यस्व जेतांसि रणे सपत्रान्। द्रोण और भीष्म तथा जयद्रथ और कर्ण तथा अन्य सभी मेरे द्वारा मारे हुए शूरवीरों को तुम मारो। तुम व्यथा मत करो और युद्ध करो। युद्ध में तुम निसंदेह वैरियों को जीतोगे। संजय उवाच। यत युक्त्वा वचनं केशवस्य कृताञ्जलिर्वान् किरीटी नमस्कृत्वा भूय एवाय कृष्णं सगदभीतभीतं प्रणम्य। संजय बोले, भगवान केशव का यह वचन सुनकर भय से कांपते हुए किरीटधारी अर्जुन हाथ जोड़कर नमस्कार करके और भयभीत होते हुए भी फिर प्रणाम करके गदगद वाणी से भगवान कृष्ण से बोले। अर्जुन उवाच। स्थाने ऋषिकेश तव प्रकीर्त्या जगत् प्रहृष्यत्यनुरज्यते त्वा च रक्षांसि भीतानि दिशो द्रवन्ति सर्वे नमस्यन्ति च सिद्धसद्दा। अर्जुन बोले, हे अंतर्यामी भगवान, आपके नाम गुण लीला का कीर्तन करने से यह संपूर्ण जगत हर्षित हो रहा है और अनुराग प्रेम को प्राप्त हो रहा है। आपके नाम गुण आदि से कीर्तन से भयभीत होकर राक्षस लोग दसों दिशाओं में भागते हुए जा रहे हैं और संपूर्ण सिद्धगण आपको नमस्कार कर रहे हैं। यह सब होना उचित ही है। कस्माचं तेनः स्मरेन् महात्मना गरीयसे ब्रह्माणो ब्रह्माणो अव्याधिकर्त्रे अनन्तं देवेशं जगन्त्रिवास त्वमक्षरं सदसत्तत्परं यतः। हे महात्मन, गुरुओं के भी गुरु और ब्रह्मा के भी आदि कर्ता, आपके लिए वह सिद्धगण नमस्कार क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि हे अनंत देवेश, जगन्निवास आप अक्षर स्वरूप हैं। आप सत भी हैं, असत भी हैं और उनसे सत असत से पर भी जो कुछ है वह भी आप ही हैं। तुम आदिदेवं पुरुषं पुराणोस्तमस्य विश्वस्यं परं निधानं वेतांसि वेगं च परं च धाम त्वया तदहं विश्वमनन्तरूपम्। आप ही आदिदेव और पुराण पुरुष हैं तथा आप ही इस संसार के परम आश्रय हैं। आप ही सबको जानने वाले, जानने योग्य और परम धाम हैं। हे अनंत रूप, आपसे ही संपूर्ण संसार व्याप्त है।
वायुर्यमोष मोहगिर्वरूढ़ं शशांकं प्रजापतित्वं प्रपितामहेशं नमो नमस्ते सहस्रक्रत्वं पुनश्चं भूयोऽस्मि नमो नमस्ते। आप ही वायु, यमराज, अग्नि, वरुण, चंद्रमा, दक्ष आदि प्रजापति और प्रतिपिता प्रपितामह ब्रह्मा जी के भी पिता हैं। आपको हजारों बार नमस्कार हो, नमस्कार हो और फिर भी आपको बार बार नमस्कार हो, नमस्कार हो। नमः पुरस्तादथं पृष्ठतस्ते नमस्ते सर्वता एव सर्वः अनन्तवीर्यामितविक्रमस्तव सर्वसमाप्रोषि ततोषि सर्वः। हे सर्वस्वरूप, आपको आगे से भी नमस्कार हो और पीछे से भी नमस्कार हो। आपको सब ओर से दसों दिशाओं से ही नमस्कार हो। हे अनंत प्रिय, असीम पराक्रम वाले, आपने सबको एक देश में समेट रखा है और अतः सब कुछ आप ही हैं। सखेति मतवा प्रशवः यदुक्तम हे कृष्ण, हे यादव, हे सखेति, अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि यचावहासार्थं सतक्रतोषि विहारशय्यासनभोजनेषु एकोऽस्तवाप्यच्युत तत्समक्षं तत्क्षमा मे त्वमाम्यहं प्रमेयम्। आपकी इस महिमा को न जानते हुए मेरे सखा हैं ऐसा मानकर मैंने प्रसाद से अथवा प्रेम से भी हठपूर्वक बिना सोचे समझे हे कृष्ण, हे यादव, हे सखे, इस प्रकार जो कुछ कहा है और हे अच्युत, हंसी दिल लगी में चलते फिरते, सोते जागते, उठते बैठते, खाते पीते समय अकेले अथवा उन सखाओं, कुटुंबियों आदि के सामने मेरे द्वारा आपका जो कुछ तिरस्कार अपमान किया गया है, हे अप्रमेय स्वरूप, वह सब आपसे मैं क्षमा करवाता हूँ, अर्थात आपसे क्षमा मांगता हूँ। पितासि लोकस्य चराचरस्य त्वमस्य पूज्यस्य गुरुगुरीयान् न त्वत्समोऽस्त्यभ्यधिकं कुतोऽन्यो लोकत्रये अव्यप्रतिम प्रभाव। आप ही इस चराचर संसार के पिता हैं, आप ही पूजनीय हैं और आप ही गुरुओं के महान गुरु हैं। हे अनंत प्रभावशाली भगवान, इस त्रिलोकी में आपके समान भी दूसरा कोई नहीं है, फिर आपसे अधिक तो हो ही कैसे सकता है। तत्माण प्रणम्यं प्रणिधाय कार्य प्रसादय त्वामेमीशमीड्यं पितेव पुत्रस्य सखेवं सख्युः प्रिय प्रियार्यार्हसि देव सोढुम्।
इसलिए स्तुति करने योग्य आप ईश्वर को मैं शरीर से लंबा पढ़कर प्रणाम करके प्रसन्न करना चाहता हूँ। पिता जैसे पुत्र के, मित्र जैसे मित्र के और पति जैसे पत्नी के अपमान सह लेता है, ऐसे ही हे देव, आप मेरे द्वारा किया गया अपमान सहने में अर्थात क्षमा करने में समर्थ हैं। अदष्ट पूर्व हर्षितोऽस्म दृष्टाभयन च प्रव्यथितं मनो मे तदेव मे दर्शयं देवरूपं प्रसीद देवेश जगन्निवास। जिसको पहले कभी नहीं देखा उस रूप को देखकर मैं हर्षित हो रहा हूँ, अर्थात साथ ही साथ भय से मेरा मन अत्यंत व्यथित हो रहा है। अतः आप मुझे अपने उसी देवरूप शांत विष्णु रूप को दिखाइए। हे देवेश, हे जगन्निवास, आप प्रसन्न होइए। किरीटनं गदिनं चक्रहस्तमिच्छामि त्वा द्रष्टुमें तदेव तनेव रूपे चतुर्भुजेन सहस्रबाहो भव विश्वमूर्ते। मैं आपको वैसे ही किरीट मुकुटधारी, गदाधारी और हाथ में चक्र लिए हुए अर्थात चतुर्भुज रूप से देखना चाहता हूँ। इसलिए हे सहस्त्रबाहो, मैं विश्व मूर्ति, आप उसी चतुर्भुज रूप से शंख चक्र गदा पद्म सहित हो जाइए। श्री भगवानुवाच मया प्रसन्नेन तर्वार्जुनेद रूपं परम दर्शितमात्मयोगात् तेजोमयं विश्वमनन्तमागम यन्मे त्वदन्येन न दृष्टपूर्वम। श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, मैंने प्रसन्न होकर अपनी सामर्थ्य से मेरा यह अत्यंत श्रेष्ठ तेज स्वरूप, सबका आदि और अनंत विश्व रूप तुझे दिखाया है, जिसको तुम्हारे सिवाय पहले किसी ने नहीं देखा है। न वेदयज्ञाध्ययनेन दानेन च क्रियाभिर्न तपोभिरुग्रे एव रूपं संख्यम् इहं त्रैलोक्ये दृष्टत्वदन्यं कुरु प्रवीरम। हे कुरुश्रेष्ठ, मनुष्य लोक में इस प्रकार के विश्व रूप वाला मैं न वेदों के पाठ से, न यज्ञों के अनुष्ठान से, न शास्त्रों के अध्ययन से, न दान से, न उग्र तपों से और न मात्र क्रियाओं से तेरे कृपा पात्र के सिवाय और किसी के द्वारा देखा जा सकता हूँ। माते व्यथा माते विमूढ़ भावो दृष्टारूपं घोरमिधमेधं व्यपेत विप्रीत मनः पुनस्तं तदेव मे रूपमिदं प्रपश्यम। यह मेरा इस प्रकार का उग्र रूप देखकर तुझे व्यथा नहीं होनी चाहिए और विमूढ़ भाव भी नहीं होना चाहिए। अब निर्भय और प्रसन्न मन वाला होकर तू फिर उसी मेरे इस चतुर्भुज रूप को अच्छी तरह देख ले।
संजय उवाच इत्यर्जुनं वासुदेवस्तथोक्त्वा स्वैकं रूपं दर्शयामास भूयम्। आश्वासयामास च भीतमेनं भूत्वा पुनः सौम्यवपुर्महात्मा। संजय बोले, वासुदेव भगवान ने अर्जुन से ऐसा कहकर फिर उसी प्रकार से अपना रूप देवरूप दिखाया और महात्मा श्री कृष्ण ने पुनः सौम्य रूप त्रिभुज मानुष रूप होकर इस भयभीत अर्जुन को आश्वासन दिया। अर्जुन उवाच दृष्ट्वेदं मानुषं रूपं तव सौम्यं जनार्दनम् इदानीमस्मं संभृतं संचेता प्रकृतिं मतम्। अर्जुन बोले, हे जनार्दन, आपके इस सौम्य मनुष्य रूप को देखकर मैं इस समय स्थिरचित हो गया हूँ और अपनी स्वाभाविक स्थिति को प्राप्त हो गया हूँ। श्री भगवानुवाच सुदर्शन मृदं रूपं दृष्टमानसी यन्मम देवा अव्यस्य रूपस्य नित्यं दर्शन काडेक्षणम। मेरा यह जो चतुर्भुज रूप तुमने देखा है, इसके दर्शन अत्यंत ही दुर्लभ है। देवता भी इस रूप को देखने के लिए नित्य लालायित रहते हैं। नाहं वेदन तपसा न दानेन च चेज्जया शक्त्यम एव विधो दृष्टं दृष्टवानसि मा यथा। जिस प्रकार तुमने मुझे देखा है, इस प्रकार का चतुर्भुज रूप वाला मैं ना तो वेदों से, न तप से, न दान से और न यज्ञ से ही देखा जा सकता हूँ। भक्त्या त्वदन्यः शक्यं मे विधिशोर्जनं ज्ञातुं द्रष्टुं च तत्त्वेत्तुं प्रवेष्टुं च परन्तप। परंतु हे शत्रुतापन अर्जुन, इस प्रकार चतुर्भुज रूप वाला मैं केवल अनन्य भक्ति से ही तत्व से जानने में और साकार रूप से देखने में तथा प्रवेश प्राप्त करने में शक्य हूँ। मत्कर्म मन कृन्य मत्त परमो भक्तं संगवर्जितं निर्वैरं सर्वभूतेषु या सा मामेति पांडवा। हे पांडव, जो मेरे लिए ही कर्म करने वाला, मेरे ही परायण और मेरा ही प्रेमी भक्त है तथा सर्वथा आसक्ति रहित और प्राणी मात्र के साथ वैर भाव से रहित है, वह भक्त मुझे प्राप्त होता है।